One hello everyone, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं dr.education. मेरे चैनल में आपका स्वागत है एक बार फिर। और दोस्तों, ये है fitness एंड nutrition. आप सब लोग, चाहे बच्चे हो, बूढ़े हो, नौजवान हो, अपने fitness, अपने health का ख्याल रखने के लिए कोई वॉक करता है, कोई जॉग करता है, कोई जिम करता है, कोई कुछ नहीं करता और कभी कभी वॉक करता है। और ठंड का मौसम चल रहा है, ये बहुत ज़रूरी वीडियो हम आपके लिए लाए हैं। इसका इम्पोर्टेंस ये है कि अगर आप ठंड में बाहर जाते हैं जॉग करने, वॉक करने, वॉक करने, एक्सरसाइज करने, घर से बाहर Outdoor Exercise, तो ठंड में कुछ बातों का आपको पता होना ज़रूरी है। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ ज़्यादातर लोगों को ये बातें नहीं पता होगी। तो ज़रूर बने रहिए हमारे साथ। How to exercise in winter in outside, right, और मतलब आउटसाइड हाउस। तो बेसिक्स हम बताएंगे इसमें, जो मेडिकल रिकमेंडेशन है International Library of Medicine, U S National Medical Library, जो हम बताते हैं, हमारे सारे वीडियोस वहां से रेफरेंस्ड होते हैं। So let's start. पहली चीज आपको ये समझनी है कि एक्सरसाइज करना सेफ है, बच्चे, बूढ़े, नौजवान, सबके लिए एक्सरसाइजिंग is safe. किसके लिए सेफ नहीं है? किसके लिए सेफ नहीं है? अगर आपको एस्थमा है, एस्थमा है, हार्ट की बीमारी है, या रेनॉन्ड्स डिजीज है। रेनॉन्ड्स डिजीज वो है जिनका हाथ ठंडे पड़ जाते हैं, एकदम नीले पड़ जाते हैं हाथ पैर, that is Raynaud's disease. अगर रेनॉन्ड्स डिजीज है तो, और ऐसे कंडीशंस में asthma, Raynaud's disease, heart problem में आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेनी है, डॉक्टर से बात करनी है कि आप एक्सरसाइज कर सकते हैं या नहीं, और तभी एक्सरसाइज करें बाहर जाके <clears throat> दवाई के साथ। और बात आती है Outdoor Exercise. बाहर निकलने से पहले जनाब सबको वेदर चेक करना चाहिए, टेम्परेचर कितना है, हवा कितनी है। बहुत ज़्यादा ठंडी है, है जी, तो बाहर ना जाए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसके हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर करके जाएं, उसके हिसाब से कपड़े पहन के जाएं। क्यों नहीं तो क्या होगा, आपको फ्रॉस्ट बाइट हो सकता है। जी हाँ, ठंड में जो किसी किसी का हाथों में छाले पड़ जाते हैं, काले पड़ जाते हैं सब, किसी का हाथ नम पड़ जाता है, तो फ्रॉस्ट बाइट क्या होता है अभी बताएंगे आपको, बट रिमेंबर राइट कि फ्रॉस्ट बाइट का रिस्क होता है, इसलिए बाहर जाते समय ध्यान रखें और गीले नहीं होना है, राइट। बाहर अगर गए, वेट हो गए, कपड़े गीले हो गए तो और रिस्क हो जाएगा फ्रॉस्ट बाइट का। तो फ्रॉस्ट बाइट क्या है, कैसे होता है? फ्रॉस्ट बाइट हो रहा है आपको, अगर होगा तो कहाँ होगा?
कैसे बचे वो एक अलग वीडियो, लेकिन अभी इसमें बताएंगे। फ्रॉस्ट बाइट के बेसिस बताने से पहले हमको आपको बताएंगे कि आपको ठंड में जब बाहर जाएंगे सो आपको कपड़े पहनने लेयर्स में, एक नहीं दो नहीं, ऐसा नहीं कि एक मोटा जैकेट पहन लिया बस एक्सरसाइज कर रहे हैं बाहर जाके, क्योंकि जब एक्सरसाइज करेंगे बॉडी हीट जनरेट करेगी, जब हीट जनरेट पड़ेगी आपको गर्मी लगेगी, आप वो निकाल दोगे, आप वो निकाल दोगे, आपको फिर जैसे आप एक्सरसाइज करना बंद कर दोगे ठंड लग जाएगी। और ये ऑफ एंड ऑन एक्सरसाइजेस, यानी कि एकदम कोई दौड़ने लगता है, दौड़ दौड़ दौड़, उसके बाद वेट, हाँ मैं थक गया थोड़ा सा मैं चलता हूँ, दौड़ते दौड़ते उनको निकालना पड़ गया जैकेट, और चलते चलते उन्होंने जैकेट नहीं पहना, और ठंड गर्म ठंड गर्म, इससे आपको फ्रॉस्ट बाइट के रिस्क बढ़ जाते हैं, बीमार होने के रिस्क बढ़ जाते हैं। सो, इसलिए कपड़े पहनिए लेयर्स में, कम से कम तीन या चार लेयर। कैसे लेयर? नंबर वन लेयर जो आपका कपड़ा सबसे नीचे होना चाहिए, ये पॉलीप्रोपिलीन या कोई ऐसा सब्सटेंस हो जो पानी एब्जॉर्ब कर ले और पानी को स्वेट एब्जॉर्ब कर ले और स्किन से टच ना हो पानी। कॉटन नहीं पहनना है, कॉटन जो है वो गीला होके चिपक जाता है, वो नहीं पहनना है, वरना आपका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, गड़बड़ हो जाएगी अंदर। इसलिए cotton is bad inner, inner पहनना है पॉलीप्रोपिलीन का। उसके ऊपर पहनना है एक वुलन या कोई जो आपका वुलन की जगह दूसरे जो आते हैं जो हॉट इंसुलेटिंग मटेरियल, जैसे जैसे आ, जो फ्लीसी के होते हैं उस टाइप के, राइट। और थर्ड उसके ऊपर लेयर आपने पहनना है water proof, water proof layer या breathable breathable water proof layer, क्योंकि गीले हो जाएंगे दिक्कत हो जाएगी, राइट। बाहर कहीं पानी हो सकता है, कहीं गीले हो सकते हैं, वो दिक्कत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एटलीस्ट तीन लेयर, और अगर आप बहुत थिन है, लीन है तो ज़्यादा लेयर की ज़रूरत है, थोड़े हेल्दी हैं तो कम लेयर की ज़रूरत है। लीन यानी fat layer, not like muscle, right. अगर फैट कम है तो ज़्यादा लेयर की ज़रूरत पड़ेगी। और जैसे जैसे फिर एक्सरसाइज करते हैं आपकी बॉडी वार्म होती है, आप एक एक लेयर निकाल सकते हो। क्यों? क्योंकि उस समय बॉडी वार्म होगी। अगर आपने बहुत हैवी ओवर ड्रेस कर लिया, that is another point, over dress नहीं करना है, ओवर ड्रेस कर लिया तो प्रॉब्लम हो सकती है, बॉडी में ज्यादा हीट जनरेट हो सकती है और ज्यादा दिक्कत हो सकती है। ये ठंड गर्म ठंड गर्म is bad, right. So you have to maintain that. So dress in layers is very important. और ड्रेसिंग में आपको अपने हाथ, अपने फुट, अपने पैर, कान और सर ये प्रोटेक्ट करना है। फ्रॉस्ट बाइट होता है तो हाथों में, फुट में, कानों में होता है, इन जगहों पे, इसलिए कान ढक के रखिए, हाथ में ग्लव्स पहनिए, जुराबे पहनिए और उसको गीला मत होने दीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। और फ्रॉस्ट बाइट होगा तो क्या होगा, शॉर्ट में बता रहा हूं, इसका एक शॉर्ट वीडियो आएगा हमारे एफ ए क्यू चैनल में। फ्रॉस्ट बाइट होगा तो आपको नमनेस होगा, टिंगलिंग सेंसेशंस होंगी जहां भी फ्रॉस्ट बाइट हो रहा है। सबसे पहले वो टिंगलिंग सेंसेशन जो है, आप क्या करते हो जाके खच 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 रगड़ना नहीं है। अगर आपको टिंगलिंग सेंसेशन, उसको सिर्फ वार्म कर दीजिए, हल्के से वार्म जगह पे रख दीजिए उसको, कहीं अंदर वार्म जगह पे धीरे से ले जाइए, हल्के धीरे धीरे स्लोली वार्म करना है। Because अगर फ्रॉस्ट बाइट है और वो रगड़ रहे हैं आप, तो आप स्किन डैमेज कर देंगे क्योंकि आपकी सेंसेशन कम हो गई है।
ठीक है, आप स्किन डैमेज कर दोगे, इसलिए उसको रगड़ना नहीं है, वार्म करना है। और फ्रॉस्ट बाइट में क्या होता है, हाइपोथर्मिया हो सकता है। जैसे आपने कॉटन पहन ली, गीला हो गया, चिपका रह गया, हाइपोथर्मिया होगा। बहुत मोटा ड्रेसिंग पहन ली और वो निकाल दी या फिर ठंड गर्म, हाइपोथर्मिया। हाइपोथर्मिया में शरीर का टेम्परेचर बहुत बहुत लो हो सकता है, उसमें आप बेहोश भी हो सकते हैं। सबसे पहले आपको शिवरिंग होगी, शिवरिंग के बाद क्या होगा, आपकी स्पीच नहीं, मैं नहीं उठ पा रहा, बोल नहीं पा रहा, ऐसे स्लरिंग ऑफ स्पीच होगी जो काफी लोगों को होता है। लेकिन इसके बाद जब आपके लॉस ऑफ कोऑर्डिनेशन होगा, आप चलने फिरने में दिक्कत आएगी, क्योंकि आपकी बॉडी क्या करेगी, आपका ब्लड प्रेशर लो करेगी, लो होने शुरू हो जाएगा। मेन मेन ऑर्गन्स को ब्लड जाएगा, बाकी ऑर्गन्स को नहीं जाएगा, आपको थकान होगी, फटीग होगी। ये साइंस है हाइपोथर्मिया का। ऐसे सिचुएशन में आपको डायरेक्ट हॉस्पिटल जाना चाहिए, वार्म होना चाहिए, राइट। तो that is important to know, right. इसको अवॉइड करने के लिए dress in layers, protect your hands, feet and can and head, that is important. इसके अलावा दोस्तों ये याद रखिए कि कभी स्टॉप एंड गो वाली एक्सरसाइज मत करिए, राइट। स्टॉप एंड गो मतलब थोड़ी देर भाग रहे हैं, जैसे H I I T, high intensity interval training. You should not do high intensity interval training in winter. <laughs> जी हाँ, outdoors, you do it indoors, right. Indoors कर सकते हैं, आउटडोर्स में नहीं करना है high intensity interval training, because high intensity में आप दौड़ोगे, बॉडी हीट जनरेट करेगी, आप कपड़े निकाल दोगे या आप नहीं निकालोगे तो हीट ज़्यादा होगी अंदर, एक्सेसिव हीट जनरेट, फिर उसके बाद ठंडे में excessive cold, that is not good for the body, right. बीच बीच में कोल्ड हाई कोल्ड हाई, इससे आपकी वल्नरेबिलिटी बढ़ जाती है बीमार होने की, फ्रॉस्टबाइट होने की, हाइपोथर्मिया होने की। So remember this, H I I T, high intensity interval training ठंड में नहीं करेंगे। वाटरप्रूफ लेयर्स इंपॉर्टेंट है, अंदर कॉटन ये सब ये बहुत जरूरी है, ग्लव्स इंपॉर्टेंट है। और दो चीजें इंपॉर्टेंट है, पानी। ठंड में हम पानी नहीं पीते, कोई पीता ही नहीं है, कोई एक लीटर पीता है, कोई डेढ़ लीटर पीता है। रिमेंबर, पानी बहुत जरूरी है ठंड में भी एक्सरसाइज करते समय। सो रिमेंबर टू टेक तीन litre, three litres of water even in winters. और अगर इनलेस अनलेस आपको मना किया आपके डॉक्टर ने कोई किडनी की या हार्ट की बीमारी उसके साथ। और बहुत इंपॉर्टेंट है ब्रीदिंग। आप बाहर जाके ब्रीदिंग पे अगर कॉन्सेंट्रेट नहीं करेंगे, सही तरीके से सांस नहीं लेंगे तो दिक्कत होगी। ब्रीदिंग कैसे? नाक से। You don't have to breathe from the mouth. नाक से अंदर लेना है, मुंह से छोड़िए चलेगा। तो नाक से अंदर लेना है because nose has the system of warming the air, right. मुंह में नहीं है वो सिस्टम, नाक में है। Nose has the system of warming the air. जो आपके हेयर्स हैं अंदर, जो आपके नोज के अंदर स्ट्रक्चर है, ये वार्म करते हैं हमको while going. So breathing is important, warm air. ये सारे पॉइंट्स आपको कवर करके रखने हैं अपने Outdoor Exercise में, इन सब में ध्यान देना है। फ्रॉस्ट बाइट से बचना है, हाइपोथर्मिया से बचना है। I don't know why this light is getting too high today, but it's okay, alright. So ये हुई बात। और एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप धूप में बाहर निकल रहे हैं जनाब, तो सनस्क्रीन जरूर लगाना है। जी हाँ, ठंड में भी सनस्क्रीन लगाना पड़ता है, ठंड में भी धूप से बचना होता है।
So that's all guys. अगर आप वॉक करने जाते हैं, ये हमारे आ, उन लोगों के लिए है जो वॉक करते हैं, जॉग करते हैं, राइट, उनके लिए है। जिम वाले लोगों के लिए अभी एक और वीडियो आएगा जिसमें हम बताएंगे कि आपको ठंड में एक्सरसाइज में अपनी मसल्स को कैसे प्रोटेक्ट करना है। ऑलराइट, सो मिलते हैं आपको इसी चैनल पे, fitness and nutrition. Don't forget to share the video and let me know आपको एक्सरसाइजेज कौन कौन सी चाहिए, कैसी कैसी चाहिए। You can send me videos कि भाई ये एक्सरसाइज सही हो रही है नहीं, ये टेक्निक सही है गलत है। I will make a video on that. And भेजने के लिए भाई you can send me on Instagram, that's okay, right. So ये सब कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करिए, रोज हम लाइव आते हैं दस बजे के आसपास शाम को, नहीं तो कभी मॉर्निंग में। उसके लिए आप हमें फॉलो करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। Rest, do let me know how do you like my videos and take care, stay connected, stay healthy.